नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं C I T N C E R T का ये लाइव फ़ोन इन सेशन। ये एक खास कार्यक्रम है जो कि teaching learning intervention for inclusive class setups के ऊपर बेस्ड है। और आप सभी का स्वागत करती हूँ मैं रेणु भट्ट, साथ ही मैं स्वागत करती हूँ अपने इंटरप्रेटर का जो इस वक्त आपको अपने टेलीविज़न स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं। आप हैं श्री मनोज। मनोज, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। अपने सभी देखने वालों को हम बता दें कि आज का हमारा ये सेशन बहुत ही ख़ास है क्योंकि आज एक ख़ास दिन है, एक विशेष दिन है। आज है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस यानी कि National Science Day, जो हम हर साल सेलिब्रेट करते हैं। ये दिन हम ख़ास तौर पर लेकर आते हैं, क्यों मनाया जाता है ये हम आपको बता दें। देश के विकास में योगदान देने वाले वैज्ञानिकों की योगदान पर हमको समर्पित है ये दिन। और ख़ास तौर पर आज का दिन क्योंकि रमन इफेक्ट, रमन प्रभाव आज के ही दिन खोज हुई थी, ये डॉक्टर सी वी रमन को समर्पित है ये दिन। तो हम आपको बता देते हैं हमारे आज का टॉपिक जो है National Science Day 2022, making science accessible. और इस पर आपके साथ बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है हमारे विशेषज्ञ, आप हैं डॉक्टर अमित शर्मा। आप असिस्टेंट प्रोफेसर हैं district institute of education and training, Ansari road, Daryaganj, Delhi से। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद मैम।
और अपने सभी देखने वालों को हम बता दें कि आप हमें PM eVIDYA चैनल्स पर देख रहे हैं और आप इस कार्यक्रम का हिस्सा बन सकते हैं। आपको बताया जाएगा किस तरह से। सर, हम इस सेशन की शुरुआत करते हैं। जैसे हमने बताया कि बहुत ही ख़ास दिन है आज का और मेकिंग साइंस एक्सेसिबल ये एक बहुत ही हम कह सकते हैं कि इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है या सिनेरियो हो जाता है आज के टाइम पे। जब हम बात करते हैं साइंस की तो पूरे विश्व में हम इंडियंस, अगर हम अपने भारतीयों की बात करें तो साइंस को लेकर हमारा परचम लहराता है। लेकिन फिर भी ऐसे में एक ऐसा ग्रुप भी है जो साइंस या विज्ञान को लेकर थोड़ा नेग्लिजिबल हम कह सकते हैं या फिर उतना इंटरेस्ट नहीं दिखाता है। तो उस ग्रुप की अगर हम बात करें कि किस तरह से उनके लिए साइंस को एक्सेसिबल बनाया जा सकता है, ख़ास तौर पर हमारे जो बच्चे हैं, जो स्पेशल नीड बच्चे हैं, किस तरह से उन्हें साइंस का हिस्सा बनाया जा सकता है, ये आप हमारे सभी देखने वालों को बताइए।
श्योर, बहुत बहुत धन्यवाद मैम। बहुत ही रेलेवेंट क्वेश्चन है, क्योंकि एक तरफ हम देख रहे हैं कि पूरी दुनिया में हमारे जो वैज्ञानिक हैं या विज्ञान से जुड़े हुए जो स्टूडेंट्स हैं वो हर जगह छाए हुए हैं, है ना। लेकिन बहुत बड़ा एक सेक्शन अभी भी हमारे भारत में है जो कि साइंस के लिए ना तो इंटरेस्ट दिखाता है ना ही उसके अंदर इन्वॉल्व हो पा रहा है।
जी। हम्म।
तो ये इंटरेस्ट कैसे हम डेवलप करें, उसके लिए ये प्रश्न बहुत अच्छा है। और जैसे कि आपने कहा कि चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स या स्टूडेंट्स विद डिसेबिलिटीज़, है ना, तो वो एक ग्रुप, एक सेक्शन जो है वो थोड़ा सा इनविजिबल हमें दिखता है कि क्लास टेंथ तक क्योंकि सभी के लिए कंपलसरी है, वहाँ तक बच्चे हैं, लेकिन क्लास इलेवेंथ ऑनवर्ड्स जहाँ पर कि सब्जेक्ट्स का डिवीजन हो जाता है साइंस और मैथ्स में और आर्ट्स और कॉमर्स में, तो वहाँ पर बहुत कम बच्चे हैं।
जी। हम्म।
तो वाकई में इसमें हमें ये देखने की ज़रूरत है, क्योंकि विज्ञान का हम देखते हैं कि समाज पर बहुत ज़्यादा प्रभाव है, है ना, लेकिन विज्ञान खाली एक लाइन पर जा पा रहा है। हम देख रहे हैं कि जो इनोवेशंस हैं अब वो विज्ञान के फील्ड में उतनी नहीं है जितनी की शुरुआत में हुई थी विज्ञान के। तो जब हमारे ऐसे बच्चे कि जिनका कि सोचने का और समझने का तरीका और उसको एक्सप्रेस करने का तरीका अलग है, तो वो जब विज्ञान में इन्वॉल्व होंगे तब वो चेंजेस विज्ञान में आने की संभावना है। तो जैसा कि आपके प्रश्न था कि किस तरीके से जो जो बच्चे जिनको कि जो कि स्पेशल नीड वाले बच्चे कहलाते हैं उनको कैसे हम इन्वॉल्व किया जा सकता है, तो मैं देखता हूं कि सबसे पहला जो हमारा कंसर्न है वो ये है कि विज्ञान को हम एक्सेसिबल बनाने के लिए उसमें चेंजेस करते हैं।
हम्म।
तो सबसे पहला चेंज जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर में है ना।
जी।
हमारे जो एजुकेशन के मंदिर हैं, जो हमारा स्कूल है, है ना, उसके अंदर उसके अंदर हमारा जो एक्सेसिबिलिटी है वो सबसे पहले हमें देखना है।
हम्म।
स्कूल के अंदर ऐसे रैम्प्स बने जहाँ पे कि अगर कोई बच्चा व्हील चेयर पर चढ़ता है तो उसको व्हील चेयर पे जाने की आसानी हो, अगर कोई बच्चा देख नहीं सकता है तो उसको टेक्टाइल पाथवे हो या दीवार पर ऐसे निशान हो टेक्टाइल जो कि वो छू कर आराम से जा सकता है। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें अगर हम स्कूल में देखें और कोई ऐसी हिंड्रेंस ना हो किसी बच्चे के रास्ते में जो कि बच्चे को चोट लगने का डर है, तो सबसे पहला तो ये इशू इंफ्रास्ट्रक्चर का। दूसरा है जी जी हाँ जी हाँ जी हाँ बिल्कुल, thanks ma'am, बिल्कुल ये हमारे मेजर मेजर कंसर्न्स हैं।
तो ये हमारे मेजर कंसर्न हम कह सकते हैं। जी।
दूसरा हमारा जो क्लासरूम में इंटरेक्शन का तरीका है, हम देख रहे हैं क्लासरूम के अंदर जो सबसे ज़्यादा जो हाईलाइटेड रहता है वो विजन मोड है, है ना, कि हम देखकर समझते हैं। विज्ञान के समय में हम कुछ रीडिंग ले रहे हैं या कुछ एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं तो देखकर हम ज़्यादा फोकस करते हैं कि अगर हम रीडिंग देख रहे हैं तो कलर के चेंज की बात करते हैं अगर हमने कोई एक्सपेरिमेंट किया है, है ना, या फिर हम कोई पढ़ रहे हैं तो उसमें टेक्सचुअल चीज़ ज़्यादा है, या कुछ हम ऑब्जर्व करने के लिए बोलते हैं तो देखकर ऑब्जर्वेशन का ज़्यादा मौका देते हैं। कोई हम पिक्चर दिखा रहे हैं, कोई मैप दिखा रहे हैं तो वो विजन के ऊपर है। जबकि बच्चों की जो लर्निंग है वो स्पॉन्टेनियस जो भी लर्निंग है वो बहुत सारे बहुत सारे मोड्स को लेकर बच्चे लर्न कर रहे होते हैं, है ना। वो उसमें छू कर भी पता करते हैं बच्चे, उसमें सुनकर भी पता करते हैं, है ना, और इसके अलावा देखने का, उसको टेम्परेचर मेजर करने का, ये सभी चीज़ें बच्चे के ऑब्जर्वेशन में आते हैं। तो ये अगर हमारे विज्ञान का पार्ट बने, विद्यालय शिक्षा का पार्ट बने, है ना, ये क्लासरूम की पैडागॉजी का पार्ट बने, तो हर बच्चा उसमें इन्वॉल्व होगा, उसमें इंटरेस्ट क्रिएट होगा, है ना। दूसरी चीज़ कि विज्ञान के हम देखते हैं तीन मेन उसके नेचर होते हैं, है ना। सबसे पहला तो है विज्ञान एक बॉडी ऑफ नॉलेज है, एक ऐसी नॉलेज जो वैज्ञानिकों ने क्रिएट की है बहुत समय तक अपना समय डिवोट करके एक खास प्रोसेस को लेकर। दूसरी वो साइंस की प्रोसेसेस है जिसके द्वारा वो नॉलेज क्रिएट की जाती है, है ना। और तीसरा है साइंस एक एटीट्यूड। तो हम देख रहे हैं क्लासरूम्स के अंदर बॉडी ऑफ नॉलेज तो बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड है, है ना।
हम्म।
जो मान लीजिए न्यूटन ने कोई लॉ दिए हैं या गैलीलियो ने कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए हैं या बहुत सारी थेरीज हैं जो कि हमारे पास है, जो टेक्स्ट बुक का पार्ट बनती हैं, वो हाईलाइट हो जाती हैं। लेकिन विज्ञान के प्रोसेसेस जिनके द्वारा वो साइंटिस्ट पहुँचे थे या जिनके द्वारा कोई भी व्यक्ति उस लॉ की तरफ पहुँच सकता है, उस नॉलेज की तरफ पहुँच सकता है या अपने लिए नॉलेज क्रिएट कर सकता है, वो थोड़ा सा कम रह जाता है। तो क्लासेस में बच्चों को मौका मिले विज्ञान करके सीखने का, है ना। और जब बच्चे करके सीखते हैं तो वो एटीट्यूड भी डेवलप होता है, बच्चे अपने आम जिंदगी के फैसले भी उस प्रोसेस के थ्रू ले सकते हैं। अगर वो देखते हैं कि क्या उनके लिए अच्छा है, क्या बुरा है, वो उस फैसले में जब वो एटीट्यूड डेवलप होता है साइंटिफिक का, है ना, तब वो बच्चा कंप्लीट साइंस की नॉलेज को गेन्स कर सकता है, अपने लिए भी और अपने समाज के लिए भी। तो ये खास चीज़ें हैं जो कि साइंस के मोटे करिकुलम में आवश्यकता है। तीसरी कि साइंस को कैसे हम करें, है ना, तो उसके लिए जी आप कुछ पूछना चाह रहे थे?
हम्म। नहीं sir, please continue sir.
Science को कैसे क्लास में किया जाए, है? मान लीजिए एक क्लास के अंदर ऐसा बच्चा है जो कि देख नहीं सकता, है ना, तो टीचर्स का बड़ा कंसर्न रहता है उसमें कि मान लीजिए कोई बच्चा देख नहीं पा रहा, तो क्लासरूम में सबसे ज़्यादा जो मोड है, मोडेलिटी है जिसके द्वारा टीचर्स बच्चों को सिखा रहा है या बच्चे सीख रहे हैं, वो विजन है। लेकिन वो विजन अगर एक बच्चे के पास नहीं है तो कैसे उसको इन्वॉल्व करें? तो सिंपल एक मेन यार्ड स्टिक है जिसके द्वारा हम इसको देख सकते हैं कि कैसे किया जाए। वो यार्ड स्टिक है कि बच्चे की जो एबिलिटीज़ हैं उसको हम फोकस करें, हम देखें कि कौन बच्चा किसी खास मोडेलिटी को लेकर सीखता है या समझता है या एक्सप्रेस करता है, है ना। तो वो मोडेलिटी अगर हम बढ़ाएंगे तो हर बच्चा इंक्लूड होगा, चाहे वो बच्चा अगर नहीं सुन सकता वो भी उसमें इन्वॉल्व हो सकता है, अगर टीचर इशारे भी करता है या टीचर विजुअल मोड भी यूज़ करता है और साथ में उसको बोलकर भी एक्सप्रेस करता है या बच्चे को छू कर या उसको देखकर समझकर या एक्सप्लोर करने का मौका मिल रहा है, तो वो बच्चा भी सीख सकता है। और अगर उसके अंदर टैक्टाइल मोड है, छू कर उसको पता किया जा सकता है या सुनकर पता किया जा सकता है या उसको आ, आ, किसी और तरीके से अगर बच्चा सीख सकता है विजन के अलावा, तो वो बच्चा भी उसमें इन्वॉल्व होगा, ठीक है। तो उसमें कुछ छोटी छोटी स्ट्रैटेजीज हैं जो कि हमने अपनी रिसर्च के दौरान उसको जांचा परखा और हमारा थीसिस का भी वो पार्ट था। वो सबसे पहला तो एडाप्टेशंस है ना, तो वो एडाप्टेशन जो क्लास में टीचर यूज़ कर रहा है, वो जैसे मान लीजिए एक छोटी सी चीज़ है कि बच्चे बैट बॉल खेलते हैं, है ना, तो अब मन में ये प्रश्न उठेगा कि मान लीजिए एक बच्चा नहीं देख सकता, वो कैसे बैट बॉल खेलेगा, वो बॉल को तो नहीं देख पाएगा, तो वो बॉल को हिट कैसे करेगा।
हम्म। हम्म।
तो छोटी सी मॉडिफिकेशन का एक एग्जाम्पल मैं देता हूं कि मान लीजिए बॉल है, है ना, इस बॉल के अंदर क्या मॉडिफिकेशन की है, इसके अंदर अब बच्चा सुन के भी परसीव आराम से कर सकता है ना। तो इसके अंदर जो कि जनरली क्रिकेट में यूज होती है, जो स्टूडेंट्स विद विजन इंपेयरमेंट्स का भी क्रिकेट मैच होता है, है ना, वो आप में से बहुत सारे व्यूअर्स इस बात को जानते होंगे। तो इसके अंदर ही जैसे झुनझुने के अंदर छोटे छोटे बीट्स होते हैं, इसी के अंदर है, तो वो आवाज़ आती है, है ना। तो जब ये बॉल फेंकी जाती है तो वो एक्चुअली जो अगर कोई बच्चा जो देख नहीं सकता उसके लिए अगर क्रिकेट होता है तो उसमें ऊपर हवा में नहीं फेंकी जाती, वो नीचे लुढ़का कर फेंकी जाती है, जिससे कि उसकी आवाज़ आती रहे।
हम्म।
तो जैसे यहाँ पे मैं डालता हूँ, तो आप लोग देख रहे हैं कि इसमें आवाज़ आ रही है, है ना। तो वो आवाज़ का जो पैटर्न है, जो पास से दूर की तरफ या दूर से पास की तरफ आ रहा है, वो पैटर्न बच्चे आराम से परसीव करते हैं ना। और हम अगर आंख बंद कर लें वो हमें भी परसीव होगा। तो ये छोटी सी मॉडिफिकेशन है जो कि एक बच्चे को खेल के अंदर इंक्लूड करेगा, है ना। और इसी को अगर क्लास के अंदर टीचर मोशन पढ़ाने के लिए या स्पीड दिखाने के लिए अगर या स्पीड समझाने के लिए बच्चों को कन्वे करना चाहता है, तो जो बच्चा देख सकता है वो विजन मोड से, और जो बच्चा देख नहीं सकता वो उसको सुनकर परसीव कर सकता है, तो उतनी आसानी से सीखा जा सकता है। तो है ना, दूसरा एक और ख़ास मैं शेयर करना चाहूँगा वो है कि जितना ज़्यादा हो सके हम क्लास के अंदर या लर्निंग जब भी हम कर रहे हैं, चाहे वो क्लास के बाहर हो या अंदर हो, उसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा जितनी चीज़ें कंक्रीट हो सकती हैं, जो एक्चुअल चीज़ें हैं, वो अगर बच्चों को आ, समझने का, एक्सप्लोर करने का मौका मिले तो बड़े मज़े से बच्चे उसको परसीव भी करेंगे, उसके बहुत ज़्यादा आयाम सीख सकेंगे। मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल लेता हूँ, जैसे कि अगर क्लास में डाइजेस्टिव सिस्टम है ना, हमारा जो पाचन तंत्र है उसके बारे में बात कर रहे हैं, तो शुरुआत हमारे मुख से होती है जिसके अंदर दांत हैं, है ना। लेकिन कक्षा में जब इसकी डीलिंग होती है, अगर एक टीचर खाली डायग्राम दिखा रहा है, है या उसको बोल कर समझा रहा है या टेक्स्ट पढ़कर बता रहा है, ऑब्वियसली बच्चे जो अपने मुंह के अंदर, हर बच्चे के मुंह में दांत हैं, है ना, तो उसको कैसे परसीव करे। और मान लीजिए एक बच्चा है जो देख नहीं सकता, उसके लिए दांत जो है वो एक मतलब लगातार कंटिन्यूस सरफेस वो अगर अपने मुंह में देखेगा या फील करेगा तब उसको ऐसे परसीव करेगा। लेकिन दांत का स्ट्रक्चर करने के लिए कुछ मैं एक्चुअली लेकर आया हूँ जो कि इजीली अवेलेबल होते हैं। तो एक्चुअल दांत क्यों ना टीचर लेकर आए स्पेसिमेन के रूप में, है ना। ये अलग अलग प्रकार के दांत हैं जो कि मिल जाते हैं। अगर एक डॉक्टर के पास एक टीचर जाए या अपनी लैब के अंदर भी ये चीज़ें रहें तो आराम से ये किए जा सकते हैं। तो ये अलग अलग प्रकार के दांत हैं। ये हमारा इंसाइज़र है, ये हमारा कैनाइन प्रकार का दांत है, ये हमारा प्री मोलर है और ये हमारा मोलर दांत है। तो बच्चे इसको हाथ में लेकर एक्सप्लोर करें, देखें कि क्या इसकी शेप है, क्या इनमें डिफरेंस है। इसमें देख रहे हैं कि ऊपर वाला हिस्सा जो है वो बहुत ज़्यादा शाइनिंग है, है ना। ये वो वाला पार्ट है क्राउन वाला जो हमें अपने दांत का हिस्सा दिखाई देता है, है ना। और जो नीचे वाला है ये रूट वाला हिस्सा है जो कि हमारा एम्बेडेड होता है गम्स के अंदर, है ना। तो इसी प्रकार के बच्चे जब इनको एक्सप्लोर करेंगे हाथ में तो वो टेक्स्ट का पार्ट ना होकर बच्चे खुद परसीव करेंगे कि एक्चुअली ये स्ट्रक्चर क्या है, इसका इंपॉर्टेंस क्या है, इसमें शेप्स का जो डिफरेंस है वो किस तरीके से हमें खाने में मदद करता है। तो टीचर के बिना बताए बच्चे बहुत ज़्यादा इसको परसीव कर सकते हैं और उसको विजुअलाइज कर सकते हैं।
सर, आपके ये सब स्पेसिमेन देख के यहाँ पर हम आपसे ये बात जानना चाहेंगे कि जो हमारे स्पेशल नीड बच्चे हैं, साइंस में जब वो इंक्लूड होते हैं, उनके लिए इंक्लूसिव बनाया जाता है, तो लैब में क्या क्या मॉडिफिकेशन किए जा सकते हैं, ये आप हमें बताइए सर।
एग्जैक्टली, बिल्कुल, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न आपने पूछा है, क्योंकि जब लैब के अंदर जाते हैं तो सबसे बड़ा कंसर्न जो टीचर का रहता है या किसी भी व्यक्ति का लैब असिस्टेंट है वो ये रहेगा कि सुरक्षा का, है ना। ऐसा लगता है जी, अगर मान लीजिए कोई एक बच्चा है जो देख नहीं सकता तो ऐसा मन में डर लगता है कि कहीं बच्चे को ठोकर लग गई या उसने किसी ऐसी चीज़ को छू दिया जो उसके लिए नुकसानदायक होता है, तो उसके लिए कैसे वो करे।
एग्जैक्टली, जी सर। हम्म। हम्म। सर, और अगर हम आम भाषा में देखें, आम लोगों की बात, एक लेमन सोच की अगर बात करें तो वो ये भी सोच सकते हैं कि स्पेशल नीड बच्चों को किस तरह से लैब में वो किस तरह से काम कर सकते हैं, कैसे करेंगे, क्या-क्या उनके लिए फैसिलिटी प्रोवाइड हो सकती है या क्या-क्या उनके लिए रेस्ट्रिक्शंस हैं, ये सारी बातें दिमाग में आती होंगी।
बिल्कुल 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 आती हैं।
जी सर।
और इसमें जो कि हर लैब में होना चाहिए, हर लैब में बच्चों को पहले इंस्ट्रक्शंस होनी चाहिए कि लैब में किन बातों का ध्यान रखना है और अगर आज हम लैब में जा रहे हैं तो किस लिए जा रहे हैं, वो पर्पस पता होना चाहिए ना।
हम्म।
उसकी चीज़ें पहले से ओरिएंटेशन रहती है तो बच्चों के लिए हेल्पफुल रहता है, वरना बच्चे तो क्लास में जैसे एंजॉयमेंट चाहते हैं वो लैब में भी एंजॉयमेंट चाहेंगे ना, तो एंजॉयमेंट का मौका उनको लैब में मिले लेकिन वो फोकस रहे, वो स्ट्रक्चर्ड रहे। और एक और जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है बडी, है ना, या पीयर ग्रुपिंग। तो अगर क्लास के अंदर हर बच्चा ग्रुप में रहे, अपने दो या तीन फ्रेंड्स जो साथ में रहते हैं, तो लर्निंग में क्यों ना पार्टनर वो बने, तो वो पीयर ग्रुप लर्निंग लैब के अंदर भी हमें मेंटेन रखनी है।
हम्म। जी।
अगर बच्चे ग्रुप के अंदर करें तो वो बेटर लर्निंग कर पाते हैं, एक दूसरे की हेल्प कर पाते हैं, एक दूसरे की इंटरप्रिटेशन में मदद करते हैं। तो अगर एक बच्चा जो देख नहीं सकता उसके साथ में ऐसा बच्चा जो कि देख सकता है ना, तो ऐसे बच्चों की टीम जो है वो अगर हम वर्क करते हैं और उसमें साथ में कुछ टेक्नोलॉजिकल डिवाइसेस यूज़ कर सकते हैं जो कि एडाप्टेशन के रूप में यूज़ करें।
हम्म।
जैसे कि मेरे पास ये टॉकिंग थर्मोमीटर है, है ना, तो इस थर्मोमीटर को अगर हम डिप करें या अपने बॉडी का टेम्परेचर लेना चाहें तो इसका ये बटन दबाकर ये बोलकर बताता है रीडिंग, है ना, तो जो कि एक छोटी सी टेक्निकल एडवांसमेंट है जो कि थर्मामीटर को जनरली हम देखकर उसमें पता करते हैं, या तो उसमें मर्करी का लेवल देखते हैं या फिर उसमें रीडिंग आती है जो डिजिटल थर्मामीटर होते हैं, तो उसमें एक और एडवांसमेंट है कि वो बोलकर बताएगा।
हम्म।
तो ये छोटी सी टेक्नोलॉजी जो है वो उस बच्चे को भी इंक्लूड करेगी जो कि बच्चा देख नहीं सकता अभी ना। इसी प्रकार के हमारे टॉकिंग पीएच मीटर आते हैं, कुछ कलर आइडेंटिफिकेशन के लिए कुछ गैजेट्स आते हैं जो कि कलर चेंज को बता देते हैं। मान लीजिए कोई एक्सपेरिमेंट किया है बच्चे ने, एक टेस्ट ट्यूब के अंदर उसने दूसरा केमिकल मिक्स किया है ना, तो उसमें अगर कलर चेंज को आइडेंटिफाई करके ही हमें केमिकल जो रिएक्शन हुआ है उसको आइडेंटिफाई करना है, तो वो कलर चेंज को अपने उस कलर आइडेंटिफायर गैजेट से पता कर सकता है। और अगर हम वो भी यूज़ नहीं करें तो साथ में एक बडी है जो कि बताएगा कि अब आपका कलर चेंज हो गया है ना। तो इतने छोटे से एडाप्टेशन के साथ ही वो बच्चा भी उतनी आराम से एक्सपेरिमेंट कर पाएगा, है ना। अब बात आती है कुछ ऐसे केमिकल्स जो कि नुकसान कर सकते हैं, है ना, तो उसके लिए हमारे पास एक तो हमेशा इंस्ट्रक्शन रहती है कि हम होल्डर्स का यूज़ करें, तो होल्डर्स के अंदर अगर हम टैक्टाइल परसेप्शन के लिए कुछ मार्क्स उसमें बनाते हैं तो बच्चे को मालूम चलता है कि उस समय टेस्ट ट्यूब उसके पास होल्ड किया हुआ है उसने, और उसमें जब हमें कुछ केमिकल ऐड करना है तो ड्रॉपर्स का यूज़ करें, क्योंकि ड्रॉपर्स कंपैरेटिवली सेफ होते हैं, तो उसको हम यूज़ करके एक्सपेरिमेंट को किया जा सकता है जो कि बच्चा देख नहीं सकता, ड्रॉपर के हैंडल्स को लंबा करके, उसकी जो नोजल है उसको हैंडल करके, और जितनी हमें क्वांटिटी चाहिए केमिकल की उतना ही केमिकल हम उस ड्रॉपर के अंदर एडजस्ट किया जा सकता है जो कि बच्चा उसको हैंडल करे। इसी प्रकार मान लीजिए हमें कुछ ऑब्जर्व करना है माइक्रोस्कोप में, तो जनरली माइक्रोस्कोप में हम इमेजेस को देख रहे होते हैं ना, एक्चुअल ऑब्जेक्ट की इमेजेस को। तो मान लीजिए अब एक बच्चा है जो देख नहीं सकता है ना, तो उसके लिए क्या करें? मान लीजिए माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, उसको अमीबा देखना है, पैरामीशियम देखना है, लेकिन बच्चा नहीं देख सकता, तो उसके लिए क्या करें हम? तो उसके लिए छोटी सी मॉडिफिकेशन, क्योंकि हम टेक्स्ट बुक्स के अंदर क्या रखते हैं, उसमें विजुअल मोड में उसकी फोटोग्राफ्स रखते हैं, है ना। तो जनरली कुछ माइक्रोब्स की इस प्रकार की इमेजेस आप देख सकते हैं ना, जो टेक्स्ट बुक्स में रहते हैं। लेकिन उसमें टीचर को क्या करना है या किसी भी एजुकेटर को क्या करना है, उसमें थोड़ा सा एक मॉडिफिकेशन ये करना है कि वो उस इमेज के ऊपर टेक्टाइल परसेप्शन और डाले, इसकी लाइंस को कैसे रेज कर सकते हैं, है ना। तो उसके लिए बहुत ही सिंपल गैजेट्स आते हैं। इसकी आउटलाइंस के ऊपर हमारे पास न्यूज़पेपर है, तो इस न्यूज़पेपर के ऊपर इसके काफ़ी फोल्ड्स हैं, आप देख सकते हैं। तो उसके ऊपर मैंने इस शीट को रखा हुआ है जिसके ऊपर ये ड्राइंग बनी हुई है, जो कि देखने वाले बच्चे परसीव कर सकते हैं, लेकिन जो बच्चा देख नहीं सकता उसके लिए परसीव करना मुश्किल है। तो बहुत ही छोटा सा इसके अंदर चेंज किया है कि टीचर या कोई भी एजुकेटर या कोई स्टूडेंट भी इन्हीं लाइंस को उसने इस न्यूज़पेपर पर रखे हुए कागज़ के ऊपर उसने ये लाइंस इसके ऊपर ड्रॉ किए, थोड़ा दबा कर करेंगे तो अब क्या होगा, ये जो लाइंस जो प्लेन पेपर है ना, इसमें पीछे की तरफ ये लाइंस रेज हो जाएंगी, है ना। शायद देख पा रहे होंगे आप कि ये सभी जो डायग्राम्स वो अब कलर तो नहीं है उसके अंदर, लेकिन वो रेज हैं। तो अब जो बच्चा देख नहीं सकता वो उसको छू कर परसीव कर सकता है उसकी शेप को, है ना। और इसमें बहुत थोड़ी सी ट्रेनिंग की जरूरत पड़ती है, क्योंकि बच्चों को टेक्टाइल परसेप्शन की ट्रेनिंग भी है और आदत भी है। वो ब्रेल भी एक्चुअली एक टेक्टाइल परसेप्शन का ही मोड है, तो वो बच्चा उसको छू कर आइडेंटिफाई कर सकता है ना सभी डायग्राम्स को। और साथ में उसके जो पीयर्स बैठे हुए हैं, क्योंकि पीयर ग्रुप लर्निंग बहुत इंपॉर्टेंट है इंक्लूजन के लिए या साइंस को एक्सेसिबल बनाने के लिए, तो वो बच्चा छू कर उसको पता करेगा, साथ में उसके जो पीयर्स हैं वो उसको ऑब्जर्वेशन में उसके साथ मिलकर सीखेंगे, है ना। तो वो आइडेंटिफाई भी करेगा, सीखेगा भी और आपस में डिस्कस भी करेगा कि किस तरीके से अलग अलग मोड्स में डिफरेंसेस हैं।
जी सर।
तो इसी के साथ ही मैं कुछ और चीज़ें शेयर करना चाहूँगा कि ठीक है, हमारे बच्चों ने परसीव कर लिया, टेक्टाइल डायग्राम्स के थ्रू परसीव कर लिया, है ना, अपने पीयर्स के साथ मिलकर ऑब्जर्वेशन की है, उसको डिस्कस किया है और नतीजों पर पहुंच गए हैं।
हम्म।
लेकिन जो एक और ख़ास वो है, ड्रॉ करके ही बच्चे रिप्रेजेंट करते हैं साइंस में, है ना, डायग्राम्स रिप्रेजेंट।
सर सही, यहाँ, यहाँ पर हम आपको ये बताना चाहेंगे कि तकरीबन चार मिनट का समय हमारे पास और बचा हुआ है और हम आपसे ज़्यादा से ज़्यादा जानना चाहेंगे कि और कौन-कौन सी चीज़ें आपके पास हैं हमारे बच्चों को बताने के लिए कि जो हमारे स्पेशल नीड बच्चे हैं वो किस तरह से यूटिलाइज़ कर सकते हैं क्लासरूम में सर, स्पेसिफिकली साइंस में sir.
ओके ओके Ji, thank you so much ma'am. बिल्कुल, क्योंकि रिप्रेजेंटेशन जो है वो जो बच्चा देखता है वो तो ड्रॉ करके फटाफट से कर लेता है, लेकिन मन में आता है कि बच्चा जो देख नहीं सकता वो कैसे ड्रॉ करेगा। तो टूल्स अवेलेबल हैं, खाली टीचर्स के पास इंफॉर्मेशन हो और उनके पास वो विल पावर हो कि इसको यूज़ कर सकें। तो देखिए ये छोटा सा एक टूल है जिसको कि हम वेलक्रो शीट और ये वूल पेन बोलते हैं, और ये trash to professor Arvind Gupta toys है ना, जो ट्रैश टू टॉयज वाले फेम के हैं, उन्होंने इसको डेवलप किया है। तो देखिए छोटे सा वेलक्रो शीट पर जब हम इस वूल पेन से लिखते हैं तो इस पर एक पैटर्न बन जाता है जो हम चाह रहे हैं।
सर हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि नीचे रखकर आप बताएंगे तो हमारे देख, सभी देखने वालों को सर ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा।
Okay, sure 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 ma'am. तो जो शेप हम बनाना चाह रहे हैं वो इसके ऊपर इस ये ऊन इस पर चिपक जाती है ना।
हम्म।
तो ये वूल जो है वो हमारे लिए तो विजन पर, परसेप्शन, हम इसको देखकर पहचान पा रहे हैं, लेकिन जो बच्चा देख नहीं पा रहा वो उसको छूकर आसानी से उस शेप को परसीव कर सकता है। और इसमें आ, कुछ और भी शेप्स बनाई जा सकती हैं जो कि टीचर कर रहा है। और ये हमारा आ, वापस जाएगा। तो जैसे हम पेन को यूज़ करते हैं तो एक बच्चा जो जिसको विजन इम्पेयरमेंट है वो उसको अपनी तरह के तरीके से यूज़ कर सकता है चीज़ को ड्रॉ करने के लिए।
हम्म।
एक और टूल है हमारे पास,
जी।
जस्ट जो कि टैक्टाइल स्लेट है, है ना। तो टैक्टाइल स्लेट एक बहुत ही स्टैंडर्ड टूल है जो कि बच्चे यूज़ करते रहे हैं, लेकिन अवेयरनेस की कमी से जो इंक्लूसिव क्लासरूम्स है उसमें नहीं होते। तो इस टैक्टाइल स्लेट का क्या खासियत है कि इसमें एक वुडन बोर्ड के ऊपर एक जाली लगी हुई है, प्लास्टिक की मैट लगी हुई है, उसके ऊपर जब हम ब्रेल शीट रखते हैं तो उसके ऊपर हम जो भी ड्रॉ करेंगे वो रेज हो जाता है नीचे की साइड पे। जैसे कि मैं एक छोटा सा डायग्राम ड्रॉ करता हूँ एक बटरफ्लाई का, मैं पूरा नहीं बना रहा हूँ जल्दी में, तो प्लीज़ इसको अगर हम देखें तो पीछे की साइड ये रेज लाइन हो गई है ना।
हम्म, हम्म।
तो अब जो बच्चा देख नहीं सकता वो उसको टैक्टाइल फॉर्म में परसीव करेगा, तो वो उसको छूकर पहचान सकता है कि उसने क्या ड्रॉ किया हुआ है, है ना।
हम्म।
अब अब इसके अंदर आपने देखा होगा कि एक्चुअली पेज पलटना पड़ रहा है स्टूडेंट को देखने के लिए, तो उसके लिए एक और टूल है जिसमें कि रबर मैट और सीवेल पेपर है।
हम्म।
तो इसकी ये खासियत है कि जिस साइड में ड्रॉ किया जा रहा है वो उसी साइड में रेज हो जाता है। जैसे कि एक छोटा सा मैं ड्रॉ करता हूँ, एक मान लीजिए छोटी सी हट मैंने ड्रॉ की है,
हम्म।
या कोई भी शेप ड्रॉ की जा सकती है। तो इस समय हम इसको देखकर परसीव कर रहे हैं, है ना, लेकिन जो बच्चा देख नहीं सकता उसके लिए ये उसी साइड में रेज हो जाती है ना, तो इसको परसीव किया जा सकता है इसी तरीके से।
हम्म। ओके। जी।
तो ये भी रिप्रेजेंटेशन का तरीका।
तो सही, अभी समय हमें बिल्कुल इजाज़त नहीं दे रहा है, we are running very short of time, लेकिन जाने से पहले हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि साइंस को और किस हिसाब से या कि, क्या उसमें मॉडिफिकेशन किए जाएं जो सभी बच्चों के लिए वो ज़्यादा जॉयफुल हो और बच्चे चेरिश करें साइंस को जब भी पढ़ें और उसे यूज़ करें। सर।
जी हाँ, जी हाँ, thank you so much ma'am. Really मैं इस चीज़ को बिल्कुल चाहूँगा। एक्चुअली साइंस करने की चीज़ है, है ना।
हम्म।
साइंस पढ़ के सीखने का बहुत ही छोटा सा पार्ट है। साइंस ज़िंदगी में तभी हम अप्लाई कर पाएंगे जब वो करके सीखा जाए। तो ज़्यादा से ज़्यादा मौका मिले ऑब्जर्व करने का, महसूस करने का, सूंघने का, छू कर पता करने का और उसको, अ, एक्सपीरियंस लेने का, तो तभी उसको अप्लाई करने का हमें मौका मिलेगा।
जी। हम्म। जी, और कई लोग ये ज़रूर कहते हैं, कई बच्चे कहते हैं कि साइंस हम इस्तेमाल नहीं करते अपने डेली रूटीन में, लेकिन अगर आप देखेंगे बच्चों तो सुबह से लेकर रात तक जब तक आप सोते हैं आप साइंस साइंस ही इस्तेमाल करते हैं। हमारी डेली रूटीन है, पार्ट है, वो बहुत ही, अ, इंपॉर्टेंट पार्ट है जिस पे हम गौर नहीं करते हैं। जब आप गौर करेंगे, अपना ऑब्जर्वेशन बढ़ाएंगे तो अपने आसपास को आप चीज़ों को देखेंगे जो विज्ञान से काफ़ी हद तक जुड़ी हुई है। सर, हमें ये सेशन यहीं पर समाप्त करना होगा, लेकिन उससे पहले हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं कि आप हमारे स्टूडियो आए और आपने हमारे सभी देखने वालों को और बच्चों को, अ, इस टॉपिक पर जो National Science Day 2022 Making Science Accessible, इस टॉपिक पर इतनी अच्छी और बेहतरीन जानकारी दी। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और साथ ही हम धन्यवाद करते हैं अपने साइन लैंग्वेज इंटरप्रेटर को, मनोज जी को, जो आपने इस पूरे सेशन को इतने अच्छे से इंटरप्रेट किया। आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। और अपने सभी देखने वाले व्यूवर्स और लर्नर्स को हम बता दें कि अभी हम एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं। ब्रेक के बाद एक और लाइव फोन इन सेशन के साथ हम दोबारा हाजिर होंगे। आप कहीं मत जाइए, बने रहिए PMeVIDYA चैनल्स पर। मुझे रेणु भट्ट को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।